Question number seven one point two. There is a circular path around a sports field. Sonia मतलब कोई स्पोर्ट्स फील्ड है, उसके एक सर्कुलर पाथ है। Sonia takes 18 minutes to drive one round of the field while Ravi takes 12 minutes for the same. Suppose they both, okay, Sonia को टाइम लगता है 18 मिनट्स और रवि को जो टाइम लगता है 12 मिनट्स। इससे साफ है कि भाई रवि जल्दी एक राउंड कंप्लीट कर देता है। Suppose they both start at the same point and at the same time. Suppose दोनों ने यहाँ से स्टार्ट किया, सोनिया ने भी और रवि ने भी, इन द सेम और सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। After how many minutes will they meet again at the starting point? Starting point पे कितनी देर के बाद मिलेंगे? स्टेटमेंट से पता चल रहा है रवि 12 मिनट में घूम के वापस यहाँ आ जाएगा और दोनों सेम डायरेक्शन में भाग रहे हैं। रवि तो वापस यहीं आ गया, लेकिन सोनिया 12 मिनट्स में मानो यहाँ तक पहुंचेगी, वन टू थर्ड हो जाएगा उसका, 12 मिनट्स यहाँ तक हो गए, लेकिन ये रुकेगा नहीं, ये फिर भी भागता रहेगा। जब ये वापस यहाँ आएगी फिर घूमते रहेगी, लेकिन ये मिलेंगे तो नहीं ना सेकंड राउंड में, शायद थर्ड में मिल जाए। मैं जस्ट इतना कहना चाह रहा था कि भाई सीधी सी बात एक लॉजिक यार है कि इस केस में जो उनका मीटिंग टाइम होगा वो जो गिवन टाइम्स हैं उनसे ज़्यादा होगा। और इन क्वेश्चंस में हमेशा कंफ्यूजन ये रहता है कि सर इसमें एचसीएफ फाइंड करें या एलसीएम फाइंड करें। हमें देखने से लग रहा है कि इसमें 18 मिनट से पहले तो मिल ही नहीं सकते और 18 मिनट के बाद ही मिलेंगे जाके, क्योंकि इसको 18, सोनिया को 18 मिनट तो लग रहे हैं एक राउंड कंप्लीट करने में। वन राउंड में भी जब 18 मिनट लग रहे हैं तो इकट्ठा मिलने में 18 मिनट से ज़्यादा टाइम आएगा, और ज़्यादा के लिए हमेशा हम एलसीएम फाइंड करते हैं, LCM for more result, more, uh, या लार्ज रिजल्ट। तो हमें 18 और 12 का सीधा सीधा एलसीएम फाइंड करना है। ये आपका लॉन्ग डिवीजन मेथड है, इससे भी कर सकते हो। टू नाइन ज़ा एटीन, टू सिक्स नाइन एज इट इज, टू थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री वन वन। अब जिस जिस डिवाइजर से हमने डिवाइड किया था, जिन प्राइम फैक्टर से हमने डिवाइड किया था, उनको मल्टीप्लाई कर देंगे। Two into two into three into three, two two ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। दैट्स इम्प्लाइज कि वो they will meet after 36 minutes. बस इसमें यही ध्यान रखना है, अगर आपको लग रहा है कि रिजल्ट इन गिवन नंबर से स्मॉल आएगा तो एचसीएफ फाइंड आउट करना है, और आपको लग रहा है कि आपका रिजल्ट गिवन नंबर से लार्ज आ रहा है तो आपको एलसीएम फाइंड आउट करना है।